आपके अपने YouTube channel ABC Bhandara पर स्वागत है। इस वीडियो में आप देखेंगे भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान से संबंधित अति महत्वपूर्ण ऑनलाइन प्रश्न उत्तर जो रुक्मिणी सार संग्रह से लिया गया है। शुरू करते हैं। भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी, लगभग चौंसठ वर्ष की उम्र। लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या है 550। अनुच्छेद 12 से 35 संबंधित है। मूल अधिकार से प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व का सिद्धांत अपनाया गया था। फ्रांस की क्रांति से संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को। संविधान का जनक किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। राज्यसभा के अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? 250। मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में है? भाग 3, अनुच्छेद 12 से 35। प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ था? 1951 में। आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा है? 22 भाषा। भारत में हिंदी भाषा को आधिकारिक रूप से कब संविधान में जोड़ा गया? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी के बाद भारत चीन युद्ध के पश्चात किस मंत्री ने इस्तीफा दिया था? वी के कृष्ण मेनन ने। भारत के कितने राज्य व केंद्र शासित प्रदेश हैं? 28 राज्य, 8 केंद्र शासित प्रदेश। उनतीसवां राज्य तेलंगाना है जिसका गठन कब हुआ? 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग करके। भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने अनुच्छेद हैं? मूल संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थीं। राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? Doctor S Radhakrishnan. निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा किस वर्ष से किस वर्ष तक के बच्चों के लिए है? 6 से 14 वर्ष के लिए। पंचायत चुनाव लड़ने की न्यूनतम उम्र कितनी होती है? 21 वर्ष। संसद के दोनों सदन द्वारा पारित बिल किसके पास भेजा जाता है? राष्ट्रपति के पास। राज्यपाल किस अनुच्छेद से संबंधित है? अनुच्छेद 155 राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे। अनुच्छेद 153 हर राज्य में एक राज्यपाल होगा। वोट देने के लिए उम्र को 21 साल से 18 साल कब किया गया? इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के द्वारा। संविधान संशोधन किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के द्वारा। राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत क्षमादान की शक्ति प्राप्त है? अनुच्छेद बहत्तर। प्रथम महिला लोकसभा स्पीकर कौन थी? मीरा कुमार पंद्रहवीं लोकसभा में। कौन सा राज्य आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण को लागू करने वाला पहला राज्य बना? गुजरात। एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक किससे संबंधित है?
EWS आरक्षण 103rd CCA 2019। प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुए थे? उन्नीस सौ बावन में। राज्यसभा और लोकसभा की बैठक बुलाने और स्थगित करने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को। भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल। प्रथम बार कब विधानसभा इलेक्शन में नोटा बटन का प्रयोग हुआ था? 2013 में। रीट या प्रलेख किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है? अनुच्छेद 32। भारतीय चुनाव आयोग का गठन कब हुआ था? 25 जनवरी 1950। स्वतंत्रता के बाद संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करने के लिए कौन सी रीट लगाई जाती है? बंदी प्रत्यक्षीकरण। मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका। संघ की राजभाषा हिंदी किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 343 में। पंचायती राज की स्थापना करने वाला पहला राज्य कौन है? राजस्थान, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने भाग थे? 22 भाग। 20 जनवरी 1972 ईस्वी से पहले किस राज्य का नाम north east frontier agency NEFA था? अरुणाचल प्रदेश। सिक्किम को राज्य का दर्जा किस संशोधन के तहत मिला? छत्तीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1975 के द्वारा। अक्टूबर 2020 ईस्वी तक संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? मूल रूप से तीन सौ पचानवे उप अनुच्छेदों को जोड़ते हुए अब तक चार सौ पैंसठ अनुच्छेद है। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत लगाया जाता है? अनुच्छेद इकसठ के तहत। संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? विधिक अधिकार, यह तीन सौ क के अंतर्गत है। लोकसभा में कितने सदस्य निर्वाचित होते हैं? 543। भारत के किस प्रधानमंत्री की आयु सबसे अधिक थी? मोरारजी देसाई। मौलिक कर्तव्य किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद इक्यावन क। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति बुलाता है? अनुच्छेद 108 के तहत। हमारा संविधान कब से लागू हुआ है? 26 जनवरी 1950 ईस्वी से। वित्तीय आपात किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 360। राज्यों में आपातकाल किसके द्वारा लगाया जाता है? राष्ट्रपति द्वारा, अनुच्छेद 356 के अंतर्गत। बजट किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद 112 वार्षिक वित्तीय विवरण। जिला एवं सत्र न्यायाधीश किसके अधीन कार्य करता है? उच्च न्यायालय। नीति आयोग का गठन कब हुआ था? 1 जनवरी 2015 को। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद 326। राज्य में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है? अनुच्छेद 50। भारत का संविधान कितने दिनों में निर्मित हुआ था? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में। भारत सरकार तथा सभी सरकारों के सभी तरह के लेखों का अंकेक्षण कौन करता है?
भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष। वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। उच्च सदन किसे कहा जाता है? राज्यसभा को। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? अनुच्छेद 108। भारत का संविधान कब अंगीकृत किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अनुच्छेद छिहत्तर किससे संबंधित है? भारत का महान्यायवादी। सीआरपीसी की किस धारा के तहत चार या उससे ज्यादा व्यक्ति एक साथ जमा नहीं हो सकते हैं? धारा 144 विशेष परिस्थितियों में। 2019 ईस्वी में किस राज्य में पाँच उप मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए थे? आंध्र प्रदेश में। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का सीट रिक्त हो जाता है तो राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन कौन करेगा? सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। एक लोक सेवक नहीं होते हैं। सांसद, एमपी। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 किस तारीख को पेश किया गया था? 5 अगस्त 2019 को। उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे किससे संबंधित है? दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा, विधानसभा और सात सदस्य मंत्री परिषद। संपत्ति का अधिकार किस संविधान संशोधन के तहत हटाया गया था? चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। अनुच्छेद 161 के तहत क्षमादान का अधिकार किसके पास होता है? राज्यपाल। राज्यसभा में 12 सदस्यों के मनोनीत करने का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आयरलैंड से। संविधान के प्रस्तावना में किस संशोधन के द्वारा समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत। अनुच्छेद 40 किससे संबंधित है? ग्राम पंचायत से। चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946। किसी विधेयक को मनी बिल कौन घोषित करता है? लोकसभा अध्यक्ष। कोई नेता चुनाव के समय कुछ गलत कार्य करता है तो चुनाव आयोग द्वारा कौन सी प्रक्रिया का पालन किया जाता है? आचार संहिता। विश्व में पहली अंडर वाटर कैबिनेट मीटिंग किस देश में आयोजित की गई थी? मालदीव अक्टूबर 2009 ईस्वी में। वित्त आयोग के बारे में किस अनुच्छेद में चर्चा किया गया है? अनुच्छेद 280। जीएसटी को किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में शामिल किया गया? एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 द्वारा। संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा के लिए प्रावधान दिया गया है? अनुच्छेद इक्यावन। भारतीय संविधान में जर्मनी से क्या शामिल किया गया है? आपातकालीन प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मंत्रियों की संख्या कुल सदस्य लोकसभा या विधानसभा के 15% निर्धारित की गई?
इक्यानवे स्टोन संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा जन गण मन को राष्ट्रगान के रूप में कब स्वीकृत किया गया था? 24 जनवरी 1950 ईस्वी को। अनुच्छेद 170 के अनुसार विधानसभा में सीटों की संख्या कितनी हो सकती है? अधिकतम 500। राष्ट्रपति द्वारा किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी किया जाता है? अनुच्छेद 123। संविधान के अनुच्छेद 17 में क्या प्रावधान है? स्पृश्यता का अंत। दिल्ली को किस संविधान संशोधन के द्वारा एनसीआर का दर्जा दिया गया था? उनहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा। किस संविधान संशोधन को मिनी constitution के नाम से जाना जाता है? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 को। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यक समुदाय के हितों की रक्षा के लिए है? अनुच्छेद उनतीस। सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पास हुआ था? 12 अक्टूबर 2005 ईस्वी को। किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था? तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। बजट किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? लोकसभा निम्न सदन में। दल बदल कानून को किस वर्ष लागू किया गया था? 1950 ईस्वी में। उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन शामिल होता है? लोकसभा व राज्यसभा के सभी सदस्य। हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। विधि के शासन का प्रावधान किस देश से लिया गया है? इंग्लैंड। स्वतंत्र भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी तक। अनुसूचित जातियों का वर्णन किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 341। सर्वोच्च न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण निर्णय में मुस्लिम पिताओं को भी आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के दायरे में ला दिया है। इस धारा में क्या प्रावधान है? तलाकशुदा पत्नी के साथ रह रहे बच्चे के बालिग होने तक पिता पर उसके खर्चे की जिम्मेवारी। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। किसी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? लोकसभा अध्यक्ष। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा heart and soul of constitution कहे थे? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होता है? मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र देना पड़ता है।